पीसीएस करंट न्यूज में अभी की खबर है, क्या होती है ग्लेशियल हिमनद झीलें? हालिया खबरों के अनुसार Uttarakhand राज्य आपदा प्रबंधन विभाग मानसून के दौरान तेरह ग्लेशियल झीलों से उत्पन्न होने वाले खतरों का अध्ययन करेगा। इसमें पांच उच्च जोखिम वाले क्षेत्र शामिल हैं। इस अध्ययन का उद्देश्य ग्लेशियल झील के फटने से होने वाली बाढ़ जैसी आपदाओं को कम करने के लिए डाटा प्राप्त करना है। जलवायु परिवर्तन के कारण हिमालय के ग्लेशियर खतरे में हैं और यह सुनिश्चित करने के लिए निरंतर जांच की आवश्यकता है। इन तेरह झीलों में पिथौरागढ़ जिले में दारमा, लासरियान घाटी और कुटियांगटी घाटी में उच्च जोखिम वाली झीलें तथा चमोली जिले में धौली गंगा बेसिन की वसुधारा ताल झील उच्च जोखिम वाले क्षेत्र में है। यह झीलें शून्य दशमलव शून्य दो से शून्य दशमलव पाँच शून्य वर्ग किलोमीटर के बीच है, जो समुद्र तल से चार हजार मीटर से अधिक की ऊंचाई पर स्थित है। चलिए अब जानते हैं ग्लेशियल हिमनद झीलों के बारे में। यह पानी के बड़े निकाय हैं जो पिघले हुए ग्लेशियर के समान ऊपर या नीचे स्थित होते हैं। यह वैकल्पिक रूप से ग्लेशियरों या हिमनदों के मुहाने के पास बनती है, जिसका कारण पिघला हुआ पानी जमा हो जाना है। बड़ी हिमनद झीलें अधिक खतरनाक होती हैं क्योंकि ये ज्यादातर अस्थिर बर्फ, ढीली चट्टान, मलबे और तलछट से बनी होती हैं। यदि इन झीलों के आसपास की सीमा टूट जाती है तो भारी मात्रा में पानी पहाड़ों की ओर से नीचे की ओर बहने लगता है, जिससे निचले इलाकों में बाढ़ आ सकती है। इसे हिमनद झील विस्फोट या बाढ़ कहा जाता है। बता दें कि हिमनद झीलों में विस्फोट कई कारणों से उत्पन्न हो सकता है, जिनमें भूकंप, अत्यधिक भारी वर्षा और हिमस्खलन शामिल हैं। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। ग्लेशियल हिमनद झीलों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, हिमनद झीलें ज्यादातर अस्थिर बर्फ, ढीली चट्टान, मलबे और तलछट से बनी होती हैं। दो, हिमनद झीलों में विस्फोट कई कारणों से उत्पन्न हो सकता है, जिनमें भूकंप, अत्यधिक भारी वर्षा और हिमस्खलन शामिल है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही नहीं है या नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।